हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with sas में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि जो 2023 में ALP की वैकेंसी आने वाली है वो कब तक आएगी, तो आज हम इस टॉपिक पर बात करेंगे और पिछली वैकेंसी जो ALP की आई थी किस डेट को आई थी वो भी मैं बताऊंगा और क्या डेट हो सकती है आपके कंफर्म आने की, तो मैं आप लोग को प्रॉपर इस पर जो है डिस्कशन करने वाला हूं। तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि ALP की वैकेंसी जो है पिछली जो वैकेंसी आई थी और अभी तक जो है पाँच साल हो चुके हैं, फाइव ईयर जो है आपके बीत चुके हैं। बात करें तो पिछले जब चुनाव थे हमारे तो तभी वैकेंसी हमारी देखने को मिली थी। 2018 में जो हमारी ALP की वैकेंसी आई थी उसके बाद से कोई वैकेंसी अभी तक देखने को नहीं मिली और करंट टाइम में 2023 चल, चल रहा है। और दोस्तों लगभग लगभग 99% तय है कि आपकी ALP की वैकेंसी इस बार देखने को आपको मिलेगी। बस फर्क इतना सा है कि अभी तक जो है डेट आपको दी नहीं गई है। और जैसे पिछली बार क्या हुआ था, जब 2018 में चुनाव थे आपके, जब चुनाव थे तो उसी टाइम पर आपकी वैकेंसी आई थी। उस बार भी लग रहा था कि नहीं आएगी वैकेंसी, लेकिन हुआ क्या था, अप्रैल जो था, अप्रैल में आपके चुनाव थे, उसके बाद आपकी वैकेंसी जो आई थी वो फरवरी में आई थी, फरवरी में वैकेंसी आपकी आई थी। तो सेम कंडीशन आपकी इस बार भी होने वाली है लगभग, क्योंकि आना होता तो अभी तक आ जाती। और अगर आचार संहिता लग जाएगी तो कोई ना वैकेंसी रिलीज हो सकती है, ना तो कोई गवर्नमेंट वर्क हो सकता है। तो इसलिए दोस्तों इस बार भी पूरा पूरा चांस है कि आपकी वैकेंसी जनवरी या फरवरी में देखने को मिलेगी, क्योंकि पिछली बार भी ऐसा हुआ था, उसके बाद आचार संहिता लग जाएगी तो फिर कोई चांसेस नहीं है। और 90% जो है 99% आपकी वैकेंसी आनी है, ये बात आप लोगों को जो है पता होगी, क्योंकि रेलवे ने भी बहुत सारी नोटिस निकाल करके ये बात जारी की थी। तो आप लोगों के मन में जो डाउट है कि वैकेंसी कब आएगी कब आएगी, तो उसके लिए प्रॉपर आप लोग तैयार रहिए, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी रखिए ताकि वैकेंसी आए तो आप लोग फॉर्म को फिल कर पाएँ। और रही बात वैकेंसी कब तक आएगी, मैंने आपको जो है एक्सपेक्टेड डेट बता दी, क्योंकि पिछली बार भी आपकी वैकेंसी इसी टाइम पर आई थी, तो इसलिए दोस्तों इस बार भी आने के चांसेस इसी टाइम पर हैं। तो इसके लिए जो आपके मन में डाउट बार बार क्वेश्चन उठ रहे थे, आप लोग जान लीजिए जनवरी फरवरी में आपकी वैकेंसी आ सकती है। उसके लिए आप अभी से प्रिपेयर करते रहिए। बहुत सारे चैनल हैं जो प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिए हैं, हम भी आप लोगों के लिए जल्द ही स्टार्ट कराने वाले हैं प्रिपरेशन। रही बात आपके जो सबसे ज़्यादा वेटेज होता है जिन सब्जेक्ट का, आपका जैसे ट्रेड ट्रेड जो आपका होगा उस सब्जेक्ट का बात करें, और उसके बाद जो आपका एक सब्जेक्ट होता है ईडी इंजीनियरिंग ड्राइंग, इन दो सब्जेक्ट का काफ़ी ज़्यादा वेटेज होता है। और ये दो सब्जेक्ट आपके अगर कमांड हैं तो समझ लीजिए आपके जो है फिफ्टी परसेंट चांसेस तो ऐसे ही बढ़ जाते हैं, क्योंकि आपने अगर सिलेबस देखा हो तो जो सेकंड पेपर होता है आपका, उसमें क्या होता है, फर्स्ट जो सेकंड पेपर का फर्स्ट पेपर होता है उसमें आपके ट्रेड रहता है। जो ट्रेड आप लिए रहेंगे उसमें अगर आप जो है पासिंग नहीं मार्क ला पाए तो आपका जो है आगे प्रोसेस होगा ही नहीं, अगला जो आपका पेपर है वो चेक ही नहीं होगा। इसके लिए आपको जो है ट्रेड अच्छे से तैयार करना पड़ेगा। और उसके बाद जब आप ट्रेड निकाल लेंगे तो जो सेकेंड राउंड का सेकेंड पेपर होता है उसमें आपके जो है चालीस नंबर, लगभग चालीस नंबर जो है मिक्स करके आपका क्या आता है, जर ईडी, ईडी आता है इंजीनियरिंग ड्राइंग, और प्लस जो है जर्नल साइंस आता है। तो वैसे जीएस का मतलब वो मत समझिएगा, जर्नल साइंस यहाँ पर समझिएगा, नहीं तो आप जर्नल जीएस समझने लगे। तो ईडी का जो वेटेज होता है आपका 20 से 25 मार्क्स का होता है, तो बहुत ज़्यादा मार्क्स जो है आपको ईडी दिला सकती है दोस्तों। तो इसलिए आप लोग क्या करेंगे, अगर आपको जो है फॉर्म भरना है तो डॉक्यूमेंट्स तैयार रखिए, वैकेंसी आपको जरूर देखने को मिलेगी। आचार संहिता लग जाएगी तो क्या उसके बाद नोटिस तो जारी नहीं कर पाएंगे, और उसके लिए आपको प्रिपरेशन जो है कराई जा रही है, आप लोग कर भी रहे होंगे, लेकिन हम भी आप लोगों के लिए जो है बहुत ही शानदार बैच लेकर आएंगे ईडी और जो है जनरल साइंस की। तो उसके लिए आप लोग अपडेट रहिए। बाकी आप लोगों को कोई क्वेरीज हो, आपको कुछ जानना हो हमसे, तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram group का लिंक है, उस लिंक से हमारे ग्रुप से जुड़ जाइए और आप हमसे वहाँ पर प्रॉपर बात करके अपने प्रॉब्लम का सोल्यूशन ले सकते हैं। बाकी आप चैनल पर अपडेट रहिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप लोग कमेंट करते हैं कि सिलेबस क्या है, कैसे पढ़ना चाहिए ALP के लिए, तो उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। लेकिन अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो इसके लिए जो है आप लोग प्रॉपर कमेंट करिएगा, तो मैं वीडियो उसके लिए भी बना दूंगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you for watching.